अस्सलाम वालेकुम। चैप्टर नंबर 11 हीट चल रहा है हमारा, और पिछली वीडियो से हमने BIMETALLIC STRIP को स्टार्ट किया था और एक एप्लीकेशन को भी उसी वीडियो के अंदर डिस्कस किया था और ये कहा था कि अगली वीडियो के अंदर यानी कि इस वीडियो के अंदर हम इसकी जो मज़ीद दो एप्लीकेशन रह गई हैं उनको डिस्कस करेंगे। तो इसलिए आज के जो हमारे टॉपिक्स हैं वो THERMOSTAT और FIRE ALARM है, और दोनों की दोनों जो है वो BIMETALLIC STRIP की ही एप्लीकेशन है, यानी कि इन दोनों के अंदर जो है वो BIMETALLIC STRIP इस्तेमाल होती है। ये जो THERMOSTAT है ये काफ़ी ज़्यादा हमारे पास इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस के अंदर जो इस्तेमाल होता है और इसके अंदर जो है वो BIMETALLIC STRIP का इस्तेमाल है। और इसी तरह जो FIRE ALARM का हमारे पास प्रोसेस है, यानी कि आग लगने पे जो अलार्म यानी कि बेल वगैरह या फिर, आ, बल्ब अगर आपने लगाया हुआ है जो अलार्मिंग या फिर इंडिकेशन देगा हमें कि इस जगह पे जो है वो आग लग गई है, तो इस वाले प्रोसेस के अंदर भी, आ, हमारे पास BIMETALLIC STRIP ही इस्तेमाल हो रही होती है। और ये दोनों काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं, यानी कि इन्हें पढ़ने के बाद जो है वो काफ़ी सारे ऐसे सवालात हैं जिनका जवाब हमें मिलेगा। अगर THERMOSTAT की बात करें तो ये हमारे पास काफ़ी सारी इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस के अंदर इस्तेमाल हो रहा होता है, जिसके अंदर हमें टेम्परेचर को कंट्रोल करना होता है या फिर मेंटेन रखना होता है। आ, मिसाल अगर लें हम लोग इलेक्ट्रिक आयरन की या फिर इलेक्ट्रिक हीटर की, तो फ़र्ज़ करो कि हमारे पास एक इलेक्ट्रिक आयरन है, इन दोनों के अंदर इलेक्ट्रिक हीटर के अंदर भी और इलेक्ट्रिक आयरन के अंदर भी आ, पीछे प्रोसेस क्या हो रहा होता है, इनके अंदर एक हीटिंग एलिमेंट लगा होता है। ये हमारे पास हीटिंग एलिमेंट है और ये किस तरह से काम कर रहा होता है कि इसे जब तक पीछे से इलेक्ट्रिक करंट मिलता रहेगा, यानी कि फ़र्ज़ करो कि ये सर्किट के साथ जो है वो लगा हुआ है, यानी कि पीछे जो है वो हमारे पास बैटरी है और इसके साथ हमने हीटिंग एलिमेंट लगाया हुआ है, और जब तक इलेक्ट्रिक करंट फ्लो होता रहेगा इस हीटिंग एलिमेंट से, ये हीट को जो है वो निकालता रहेगा अपने अंदर से, फिर हीट एवॉल्व करता रहेगा, हीट जो है वो देता रहेगा। तो इलेक्ट्रिक आयरन के अंदर भी यही प्रोसेस हो रहा होता है और हमारे पास इलेक्ट्रिक हीटर के अंदर भी, और काफ़ी सारे यानी कि सारी ऐसी अप्लायंसेज जिसके अंदर से हीट जो है वो निकल रही होती है, फिर हीट हम लोग ले रहे होते हैं, उनके अंदर यही हीटिंग एलिमेंट लगा होता है। पीछे से ये करंट जा रहा है और आगे से जो है वो हीट निकल रही है, हीट इवॉल्व हो रही है। तो अगर हमें मेंटेन करना हो टेम्परेचर को, फ़र्ज़ करो कि पहले शुरू में जो है वो हमारे पास इस्त्री जो है इलेक्ट्रिक आयरन जो है उसका टेम्परेचर रूम टेम्परेचर पे है 30 डिग्री सेल्सियस है, और हम चाह रहे हैं कि वो 40 डिग्री सेल्सियस के ऊपर जाके मेंटेन हो जाए, यानी कि रुक जाए, हमें 40 डिग्री सेल्सियस पे ही चाहिए। जैसे कि, आ, इलेक्ट्रिक हीटर जो होता है जो रूम को गर्म करता है सर्दियों के अंदर, तो फ़र्ज़ करो कि इलेक्ट्रिक हीटर से हमें ये चाहिए कि वो टेम्परेचर 45 पे या 40 डिग्री सेल्सियस पे जाके मेंटेन कर दे या फिर कंट्रोल कर दे, इससे आगे ना लेके जाए टेम्परेचर को।
लेकिन अगर इसको देखें तो यहाँ से तो इलेक्ट्रॉन जो है या फिर इलेक्ट्रिसिटी जो है वो कंटिन्यूसली जा रही है और हीटिंग एलिमेंट जो है वो कंटिन्यूसली हीट को एवॉल्व कर रहा है या फिर एमिट कर रहा है। तो टेम्परेचर मेंटेन कैसे होगा? ये तो हीट करता रहेगा, करता रहेगा, करता रहेगा। मतलब जैसे जैसे ये चल रहा है, जैसे ही 40 डिग्री सेल्सियस पहुंचेगा, ये तो पीछे से ऑन है, ये और उसको बढ़ा देगा, 45 पे ले जाएगा, 50 पे ले जाएगा, 60 पे ले जाएगा, अगर इसको बंद ना किया तो। तो टेम्परेचर मेंटेन कैसे करें किसी एक टेम्परेचर के ऊपर? मैं ये चाह रहा हूँ कि जो टेम्परेचर है अभी फ़िलहाल जो है वो टेम्परेचर इस कमरे का वो 20 डिग्री सेल्सियस है, और मैं ये चाह रहा हूँ कि 40 डिग्री सेल्सियस पे जाके जो टेम्परेचर है वो मेंटेन हो जाए। मिसाल के तौर पे ये जो 40 डिग्री सेल्सियस से मैं मेरा डिज़ायर्ड टेम्परेचर है, मैं इस पे जो है वो हमारे पूरे रूम के टेम्परेचर को कंट्रोल करना चाह रहा हूँ। या इस्त्री के अंदर भी अगर हम जो है वो इस्त्री के टेम्परेचर को मेंटेन रखना चाह रहे हैं ताकि कपड़े वगैरह हमारे जले ना, आसानी से प्रेस हो जाएँ, यानी कि डिज़ायर टेम्परेचर पे जब हमारी वैल्यू जाए तो जो हमारे पास टेम्परेचर है वो मेंटेन रहे, कंट्रोल रहे। तो कैसे हम लोग कंट्रोल करें? एक इसके पीछे जो काम है वो तो ये हो सकता है कि एक बंदा जो है वो स्विच के ऊपर बैठ जाए। यहाँ पे फ़र्ज़ करो कि जो हमारे पास स्विच लगा हुआ है वो स्विच के ऊपर बैठ जाए और क्या करे कि जैसे ही टेम्परेचर 40 पे पहुँचे ये स्विच को ऑफ़ कर दे, फिर ऑन करे, ये, ये यानी कि जैसे ये ऑफ़ करेगा आ, हमारे सर्किट को इलेक्ट्रिसिटी जो है वो फ्लो होना बंद हो जाएगी और टेम्परेचर जो है वो गिरना स्टार्ट हो जाएगा। यानी कि 40 पे पहुंचा या 42 पे पहुंचा और करते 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 जैसे ही हमारे पास 38 पे आएगा ये फिर ऑन कर दे, फिर 40 पे जाए या 42 पे जाए ये फिर बंद कर दे, और इसी तरह करते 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 जो है वो टेम्परेचर को मेंटेन कर सकते हैं। मतलब ये तरीका है कि हम इस तरह से टेम्परेचर को मेंटेन कर सकते हैं। आ, इस हीटिंग एलिमेंट को लगातार ऑन और ऑफ, ऑन और ऑफ, जैसे ही टेम्परेचर 40 से एक्सीड करे इसको ऑफ कर दो, और टेम्परेचर जैसे फिर गिरेगा यानी कि रूम टेम्परेचर की तरफ आएगा आप फिर ऑन कर दो, और करते करते इस तरह से जो है वो हम लोग अपनी डिज़ायर वैल्यू को यानी कि टेम्परेचर को जो है वो मेंटेन रख सकते हैं। लेकिन इस काम को करने के लिए हमें एक बंदे की ज़रूरत पड़ेगी जो साथ में जो है वो अपने इंस्ट्रूमेंट ले, यानी कि मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट ले, थर्मोमीटर ले, और चेक करता रहे कि टेम्परेचर कब हमारे पास 40 से एक्सीड कर रहा है तो मैं स्विच को जो है वो ऑफ़ करूँ, और कब 40 से जो है वो डिक्रीज़ कर रहा है तो मैं स्विच को ऑन करूँ। एक पूरे बंदे की हमें जो है वो रिक्वायरमेंट है, यानी कि यहाँ पे बिठाना पड़ेगा ऑन ऑफ करते करने के लिए, ऑन ऑफ करता रहे, वो करता रहे, करता रहे, तब हमारा जो टेम्परेचर है वो मेंटेन हो सकता है। लेकिन मज़े की बात यह है कि thermostat के अंदर BIMETALLIC STRIP के ज़रिए से हमने यही वाला प्रोसेस जो है वो इसके अंदर डाला हुआ है, यानी कि thermostat के अंदर डाला हुआ। और वो कैसे हम जब इसको पढ़ेंगे, इसी को पढ़ने जा रहे हैं, thermostat ही हमारा पहला जो है वो टॉपिक है। तो स्टार्ट करते हैं thermostat से, और उसके अंदर हम लोग देखेंगे कि कैसे यही वाला प्रोसेस जो है वो बग़ैर किसी बंदे को बिठाए हुए सिर्फ एक छोटी सी BIMETALLIC STRIP को यूज़ करते हुए हम लोग कर रहे होते हैं। और इसी तरह BIMETALLIC STRIP का जो हमारे पास इस्तेमाल है वो फायर ALARM के लिए भी है, जिससे हमें ये पता लगता है कि जैसे ही आग लगती है तो ALARM बजना स्टार्ट हो जाता है और ये इंडिकेशन मिल रही होती है हमें कि फायर जो है वो यहाँ पे टेक प्लेस हो गई है, फिर आग लग गई है इस जगह पे। तो इसके पीछे भी BIMETALLIC STRIP का ही इस्तेमाल है, यूज़ है, यानी कि उसी के ज़रिए से जो वो ये वाला जो प्रोसेस है वो हम लोग करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं thermostat से, जिसके बाद हमें ये वाली चीज़ भी समझ आएगी और फिर फायर ALARM के ऊपर भी जाएंगे और देखेंगे कि कैसे ALARM जो है वो बजना स्टार्ट हो जाता है जब आग लग जाती है किसी जगह पे ख़ुद ब खुद। तो स्टार्ट करते हैं thermostat से, इसकी कंस्ट्रक्शन और इसकी वर्किंग और साथ ही इसकी डायग्राम, और फिर इसी तरह फायर ALARM की भी कंस्ट्रक्शन, वर्किंग और इसकी डायग्राम को यहाँ पे ड्रॉ करके इसको समझेंगे। It is a device will be maintained. जी, तो ये हमारे पास thermostat है, जिसके अंदर सबसे पहले तो इसका यूजेज बताया हुआ है कि ये किस किस इलेक्ट्रिकल अप्लायंस के अंदर इस्तेमाल होती है, फिर इसकी छोटी सी कंस्ट्रक्शन है और फिर इसकी वर्किंग है। तो स्टार्ट करते हैं इसे। सबसे पहले तो ये बताया हुआ है कि it is a device, ये एक डिवाइस है which controls temperature, जिसे हम लोग यूज़ करते हैं टेम्परेचर को कंट्रोल करने के लिए। It is use in refrigerator, electrical oven, electrical heater, electrical iron, यानी कि हर वो चीज़ या हर वो इलेक्ट्रिकल अप्लायंस जिसके अंदर हमें टेम्परेचर को कंट्रोल करना होता है, इसका उसके अंदर इस्तेमाल होता है। thermostat का उसके अंदर इस्तेमाल होता है, यानी कि thermostat हर एक चीज़ के अंदर लगा होता है, हर एक अप्लायंस के अंदर लगा होता है जहाँ पे हमें टेम्परेचर को कंट्रोल करना होता है। रेफ्रिजरेटर के अंदर भी लगा होता है ये, ये इलेक्ट्रिकल हमारे पास ओवन के अंदर भी होता है, हीटर के अंदर भी होता है और आयरन्स के अंदर भी होता है, यानी कि इस्त्रियों के अंदर भी होता है। To maintain the temperature, temperature को मेंटेन करने के लिए इसका इस्तेमाल करते हैं हम लोग। और इसी thermostat के अंदर ही BIMETALLIC STRIP इस्तेमाल हो रही होती है, जो कि आगे हम लोग देखने वाले हैं। कंस्ट्रक्शन, कंस्ट्रक्शन इसकी जो एसेंशियल पार्ट्स थे, यानी कि जो इम्पोर्टेंट पार्ट्स थे, वो इन्होंने यहाँ पे दिखा दिए हैं फिगर के अंदर, डायग्राम के अंदर, और बोल रहे हैं कि इसके अंदर जो है वो BIMETALLIC STRIP इस्तेमाल हो रही है। अब चूँकि हम लोग जो BIMETALLIC STRIP की एप्लीकेशंस पढ़ रहे हैं, तो इसलिए ज़्यादा कॉम्प्लेक्स करके इसकी जो है वो हमें तस्वीर या फिर फिगर जो है वो नहीं दिखाई, सिर्फ एसेंशियल पार्ट्स दिखाए हैं जिसके अंदर BIMETALLIC STRIP जो है वो इस्तेमाल हो रही होती है। तो ये हमारे पास जो है वो हीटिंग एलिमेंट है, जो हीट जो है वो प्रोड्यूस करता है।
और यहाँ से जो है वो उन्होंने सर्किट दिखाने की कोशिश की है, ये करंट है, यानी कि यहाँ से जो वो करंट फ्लो होगा और ये हमारे पास जो BIMETALLIC STRIP इस्तेमाल हुई हुई है। अब ये इसकी कंस्ट्रक्शन होगी छोटी सी। अब अगर इसकी वर्किंग की बात करें कि ये वर्क कैसे करता है या फिर कैसे टेम्परेचर को कंट्रोल करता है, तो when current flows through the heating element, कि जब करंट जो है वो फ्लो होगा हीटिंग एलिमेंट से, यानी कि ये पीछे हमारे पास बैटरी से या फिर इसको जो है वो हमने किसी सोर्स से वो कनेक्ट किया हुआ है, तो करंट जो है वो पास होगा इसमें से, क्योंकि ये सर्किट जो है वो पूरा है, यानी कि सर्किट जो है वो स्टार्ट है, तो करंट फ्लो होगा इसके अंदर से। और हीटिंग एलिमेंट से जब करंट फ्लो होगा तो ये हमारे पास हीट एमिट करेगा, यानी कि हीट जनरेट करेगा। और फिर क्या होगा, when current flows through the heating element, heating element से जब करंट फ्लो होगा ऑफ द हीटर, हीटर की, तो टेम्परेचर जो है वो राइज कर जाएगा। ये हीटर की जो है वो example दी हुई है यहाँ पे कि हीटिंग एलिमेंट जो है वो लगा हुआ है हीटर के अंदर, और जब करंट इसमें से पास होगा तो ये हीट जो है वो एमिट करेगा। तो हीट एमिट करने से क्या होगा कि इट्स, इसका जो टेम्परेचर है वो राइज कर जाएगा, इंक्रीज कर जाएगा। Its temperature rises and attains a value, इसका टेम्परेचर जो है वो राइज कर जाएगा इस पूरे के पूरे हीटर का। और चूँकि ये thermostat हीटर के अंदर ही लगा हुआ है तो इस टेम्परेचर या फिर इस, इस thermostat का भी जो है वो टेम्परेचर इंक्रीज करता जाएगा और वो वैल्यू अटेन कर लेगा, and attains a value at which bending of bimetallic strip take place. वो टेम्परेचर जो है वो अटेन कर लेगा जिसके ऊपर इस BIMETALLIC STRIP की जो है वो बेंडिंग टेक प्लेस हो जाती है। हमें पता है कि जब हम इसको हीट करते हैं या फिर इसका टेम्परेचर जो है वो इंक्रीज़ होता है BIMETALLIC STRIP का, तो ये जो है वो बेंड हो जाता है। ये अपने जो ये वाला स्ट्रेट हुआ हुआ है अभी, ये बेंड हो जाएगा अगर इसका टेम्परेचर जो है वो उस वैल्यू तक पहुंच जाए जिसके ऊपर ये बेंड होता है। तो वही बता रहे हैं कि जो टेम्परेचर है जब वो राइज करेगा और अटेन कर लेगा ऐसी वैल्यू जिसके ऊपर बेंडिंग टेक प्लेस हो जाएगी इस BIMETALLIC STRIP की, तो फिर क्या होगा, ड्यू टू बेंडिंग, इस बेंडिंग की वजह से, due to bending the electric circuit will broken and current ceases to flow. दूसरी जो डायग्राम है वो यहाँ पे दिखाई हुई है हमें कि ये वही हीटिंग एलिमेंट है और अब जो है वो BIMETALLIC STRIP बेंड हो गई है। और बेंड होने से क्या हुआ कि पहले यहाँ पे जो था वो कॉन्टैक्ट था, ये मेटलिक हमारे पास कॉन्टैक्ट है और ये BIMETALLIC STRIP चूँकि ये भी मेटल की बनी होती है तो ये करंट को फ्लो करवाती है। ये पहले इसके साथ कॉन्टैक्ट में थी और जो करंट था हमारा वो, आ, ऑन था, यानी कि करंट जो है वो पास हो रहा था इसमें से। अब जब ये बेंड हो गई तो यहाँ पे जो है वो सर्किट ब्रेक हो गया है, सर्किट जो वो यहाँ पे ब्रोकन, यहाँ पे ब्रेक हो गया है और इसकी वजह से जो है वो करंट जो है वो फ्लो करना ख़त्म कर देगा या फिर सीज हो जाएगा, करंट यहाँ से पास नहीं हो पाएगा, नो करंट। इस वाले केस के अंदर कोई करंट पास नहीं हो रहा तो ये जो हमारे पास हीटिंग एलिमेंट है ये भी हीट एमिट करना, यानी कि इसके अंदर से भी हीट एमिट होना जो है वो बंद हो जाएगी, क्योंकि हमारे पास जो ये, आ, सर्किट है ये अब ब्रोक, ब्रेक हो चुका है, यानी कि ये बेंड हो गई, बेंड होने से ये सर्किट ब्रेक हो गया और इसी तरह जो हमारे पास ये हीटिंग एलिमेंट था ये भी हीट एमिट करना बंद कर देगा। And the current ceases to flow, this will result in the fall of temperature. इसकी वजह से क्या होगा, जब हीटिंग एलिमेंट हीट एमिट करना बंद कर देगा तो जो हमारे पास THERMOSTAT है या फिर जो हीटर है वो रूम टेम्परेचर की तरफ आना स्टार्ट हो जाएगा, यानी कि दोबारा से कूल होना स्टार्ट हो जाएगा, या टेम्परेचर उसका जो है वो डिक्रीज होना स्टार्ट हो जाएगा या फिर फॉल होना स्टार्ट हो जाएगा। This will result in the fall of temperature and bimetallic strip will start to straighten up. और फिर क्या होगा कि जब टेम्परेचर डिक्रीज हो रहा होगा, कम हो रहा होगा, तो ये जो BIMETALLIC STRIP है ये वापसी से जो है वो स्ट्रेट होना स्टार्ट हो जाएगी, जो कि हमने कल पिछली वीडियो के अंदर देखा कि टेम्परेचर अगर कम करोगे तो ये स्ट्रेट होना स्टार्ट हो जाएगी और टेम्परेचर बढ़ाओगे तो वापसी बेंड हो जाएगी। तो जब ये स्ट्रेट होना स्टार्ट हो जाएगी तो फिर क्या होगा, will straighten up and again electric current will begins to flow from the heating element. जब ये स्ट्रेट होगी तो स्ट्रेट होने के बाद दोबारा से इलेक्ट्रिक करंट या फिर यहाँ पे जो इसका कॉन्टैक्ट था ये दोबारा से मिल जाएगा और सर्किट दोबारा से ऑन हो जाएगा। जब सर्किट ऑन होगा तो हमारे पास जो है वो ये हीटिंग एलिमेंट भी ऑन हो जाएगा और इसके अंदर से हीट जो है एमिट होना स्टार्ट हो जाएगी और दोबारा से ये अटेन करेगा वैल्यू जिसके ऊपर ये दोबारा बेंड हो जाएगी। इसकी बेंडिंग, आ, और स्ट्रेटन अप ये जो है ये वाला प्रोसेस चलता रहेगा, यानी कि करंट जो है दोबारा से फ्लो होना स्टार्ट हो जाएगा। This process of on and off, ये जो हमारे पास प्रोसेस हो रहा है ऑन और ऑफ होने का, ऑन और ऑफ होने का, will repeat again and again. ये बार बार मतलब दु-, आ, एक बार होगा फिर दोबारा होगा फिर दोबारा होगा फिर दोबारा होगा और इसी तरह जो वो चलता रहेगा। In this way temperature will be maintain. इस तरह से जो हम लोग टेम्परेचर को मेंटेन करते हैं। तो शुरू में जैसा कि हमने बोला था कि हमें एक बंदा चाहिए कि जो सर्किट को बंद करे दोबारा ऑन करे, बंद करे दोबारा ऑन करे। तो यहाँ पे जो काम कर रहा है उस बंदे का वो BIMETALLIC STRIP है, यानी कि हमने जो डिज़ायर वैल्यू रखी थी वो फ़र्ज़ करो कि 40 डिग्री सेल्सियस थी। अब जैसे ही 40 डिग्री सेल्सियस तक टेम्परेचर पहुँचेगा तो ये जो BIMETALLIC STRIP है ये बेंड हो जाएगी, यानी कि इस, आ, या फिर 40 डिग्री सेल्सियस से थोड़ा सा ऊपर जाएगा, 42 तक जाएगा या 41 तक जाएगा तो ये बेंड हो जाएगी। और बेंड होने से क्या होगा कि वो टेम्परेचर दोबारा से पीछे आएगा और पीछे आते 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 जो जब 40 पे पहुंचेगा या 39, 38 पे पहुंचेगा तो ये दोबारा से स्ट्रेट होना स्टार्ट हो जाएगी और सर्किट दोबारा से ऑन हो जाएगा। और फिर इसी तरह से जो है वो हमारा टेम्परेचर जो है मेंटेन रहेगा, यानी कि 40 के करीब करीब ही रहेगा या फिर 40 तक ही रहेगा। तो ये हमारे पास THERMOSTAT का जो था वो यूज़ था, यानी कि ये, अ, इन सब चीज़ों के अंदर यूज़ होती है, रेफ्रिजरेटर के अंदर भी होती है, ओवन के अंदर भी, हीटर के अंदर भी, आयरन्स के अंदर भी, और वो सारी की सारी अप्लायंसेस जिसके अंदर हमें टेम्परेचर को कंट्रोल करना होता है, THERMOSTAT का जो है वहाँ पे इस्तेमाल होता है, जिसके अंदर BIMETALLIC STRIP use हो रही होती है। तो ये था हमारे पास THERMOSTAT। अब बढ़ते हैं हम लोग अपनी दूसरी चीज़ के ऊपर जो कि फायर ALARM है।
for fire. जी, तो ये हमारे पास फायर अलार्म है, आ, जिसके अंदर BIMETALLIC STRIP का ही इस्तेमाल हुआ है, यानी कि ये BIMETALLIC STRIP की ही एप्लीकेशन है। तो स्टार्ट करते हैं इसकी कंस्ट्रक्शन और इसकी वर्किंग और देखते हैं कि ये किस तरह से वर्क करता है। ये हमारे पास इसकी कंस्ट्रक्शन है और कंस्ट्रक्शन इसकी कुछ इस तरह से है कि one end of the BIMETALLIC STRIP is fixed. ये जो हमारे पास BIMETALLIC STRIP है इसका एक एंड जो है वो हमने फिक्स किया हुआ है, यानी कि ये इसका फिक्स्ड एंड है, while the other is free, और जो दूसरे वाला इसका एंड है ये फ्री है, यानी कि इसको वैसे ही जो है वो छोड़ा हुआ है, इसको फिक्स कर दिया इसकी एक एंड को और इसको जो है वो फ्री छोड़ दिया। A 6 volt battery is connected. ये जो हमारे पास, आ, चीज़ है ये बैटरी है जो कि 6 वोल्ट की बैटरी है, हमने ये कनेक्ट की हुई है इसके साथ। किसके साथ? Between a metallic contact, between a metallic contact, ये हमारे पास जो है वो मेटेलिक कॉन्टैक्ट है और साथ साथ और क्या चीज़, between a metallic contact and fixed end, ये मेटेलिक एंड और ये वाला जो हमारे पास फिक्स्ड एंड है ये बैटरी के साथ कनेक्ट है थ्रू एन इलेक्ट्रिक बल्ब और बेल। और ये वाला जो हमारे पास इसका एंड है ये सीधा जाके मिल रहा है BIMETALLIC STRIP के साथ थ्रू एन इलेक्ट्रिक बल्ब, यानी कि जो बीच में हमने एक और चीज़ लगाई हुई है यहाँ पे, ये या तो बल्ब हो सकता है या फिर बेल भी हो सकती है, वो डिपेंड करता है कि आपको क्या चाहिए। अगर आपको जो है वो इंडिकेशन के लिए बल्ब चाहिए, यानी कि आप ये चाह रहे हैं कि आग लगे तो ये जो बल्ब है ये ग्लो करना स्टार्ट कर दे इस तरह से, और या तो फिर आप ये चाह रहे हैं कि अगर आग लगे तो हमें जो इंडिकेशन मिले, जो अलार्म मिले वो बेल की सूरत में मिले, यानी कि बेल बजना जो है वो स्टार्ट हो जाए, तो इन दोनों में से कोई भी चीज़ लगा सकते हैं और आपकी मर्ज़ी, आप दोनों भी लगा सकते हैं। तो यहाँ पे ये बताया हुआ है कि एक एंड जो है वो BIMETALLIC STRIP का फिक्स्ड है, दूसरा एंड फ्री है, 6 वोल्ट की बैटरी लगी हुई है, उसका एक एंड जो है वो हमने मेटेलिक कॉन्टैक्ट के साथ अटैच किया हुआ है, जबकि दूसरा जो है वो बल्ब या फिर बेल के साथ होता हुआ सीधा fixed end of the BIMETALLIC STRIP के साथ जाके मिलता है। तो ये हमारा कुछ सर्किट था। The metallic contact is kept just above the free end of the BIMETALLIC STRIP as shown in the figure. और ये जो मेटेलिक कॉन्टैक्ट है हमारा, ये हमने इसके साथ टच करके नहीं रखा हुआ, इस BIMETALLIC STRIP के साथ, आ, टच करके नहीं रखा हुआ, बल्कि थोड़ा सा ऊपर just above the BIMETALLIC STRIP, यानी कि ये जो BIMETALLIC STRIP है इसका जो फ्री एंड है ये वाला, इससे थोड़ा सा ऊपर करके रखा हुआ है, जैसे कि आपको फिगर के अंदर जो दिखाया हुआ है, इस तस्वीर के अंदर जो दिखाया हुआ है। तो ये इसकी कंस्ट्रक्शन थी, आ, जिसके अंदर हमें, आ, शुरू में तो जो है वो, आ, सर्किट समझाया कि जो ये सर्किट है ये किस तरह से बना हुआ है, और आखिर में ये बात बताई कि ये जो मेटेलिक कॉन्टैक्ट है ये भी इसके साथ टच नहीं हुआ हुआ, बल्कि हमने BIMETALLIC STRIP के फ्री वाले एंड से थोड़ा सा ऊपर रखा हुआ है। तो ये इसकी कंस्ट्रक्शन थी। अब ये वर्क कैसे करता है, तो When fire take place and temperature rises, जब आग लगती है और टेम्परेचर जो है वो इंक्रीज़ हो जाता है, यानी कि फ़र्ज़ करो कि ये उस जगह पे लगा हुआ है जहाँ पे आग लग गई है, और आग लगने से क्या होगा कि टेम्परेचर जो है वो राइज कर जाएगा, तो ये जो सिस्टम है इसका टेम्परेचर भी राइज कर जाएगा। The BIMETALLIC STRIP bends, तो क्या होगा कि टेम्परेचर इंक्रीज़ करने से क्या होगा कि ये जो हमारे पास BIMETALLIC STRIP है इसकी बेंडिंग स्टार्ट हो जाएगी and touches the metallic contact. और बेंड होने के बाद क्या होगा कि ये जो हमारे पास BIMETALLIC STRIP है ये बेंड होने के बाद इस मेटेलिक कॉन्टैक्ट को टच कर देगी। इसका मतलब ये हुआ कि इस वाले केस के अंदर जो हमारे पास BIMETALLIC STRIP है वो इस तरह से लगाई हुई है और इसकी जो बेंडिंग है, आ, वो ऊपर की डायरेक्शन में होगी, यानी कि इस तरह से होगी, आ, वो कुछ इस तरह से करके हमारे इस मेटेलिक कॉन्टैक्ट को टच कर देगा। तो BIMETALLIC STRIP बेंड हुई, सबसे पहले तो जब आग लगी तो हमारा जो टेम्परेचर था वो इंक्रीज़ हो गया, राइज हो गया। तो BIMETALLIC STRIP के साथ क्या होता है कि जब टेम्परेचर इंक्रीज़ होता है तो ये बेंड हो जाती है, तो बेंड होने के बाद ये मेटेलिक कॉन्टैक्ट को टच कर देगी, यानी कि यहाँ से जो है वो इसके साथ कॉन्टैक्ट में आ जाएगी। और क्या होगा कि as a result current begins to flow, जैसे ही इसके साथ टच करेगी ये सर्किट ऑन हो जाएगा, और सर्किट जैसे ही ऑन होगा तो यहाँ से करंट पास होना स्टार्ट हो जाएगा, और करंट पास होते होते जो है यहाँ पे जो हमने बल्ब लगाया हुआ है begins to flow in the circuit, circuit के अंदर करंट जो है वो फ्लो होना स्टार्ट हो जाएगा, ड्यू टू विच, जिसकी वजह से जो हमने यहाँ पे बल्ब लगाया हुआ है ये ग्लो करना स्टार्ट हो जाएगा, या फिर जो बेल लगाई हुई है ये रिंग करना स्टार्ट हो जाएगी। और अगर दोनों चीज़ें लगाई हुई हैं तो बल्ब भी जो है वो ग्लो करना स्टार्ट कर देगा और जो बेल है ये भी रिंग जो है वो करना स्टार्ट हो जाएगी। And giving an alarming signal, जो कि एक अलार्मिंग सिग्नल दे रहे होंगे हमें कि यहाँ पे जो है वो आग लग गई है, फॉर द फायर, कि यहाँ पे जो है वो आग लग गई है। तो ये इसकी वर्किंग थी और इस तरह से BIMETALLIC STRIP जो है वो यूज़ होती है हमारे पास फायर ALARM के अंदर, आ, जिसके अंदर जो है वो बायमेटेलिक बेंड होके, आ, सर्किट को जो है वो ऑन कर देती है जब आग लगती है, और हमें ये इंडिकेशन मिल जाती है, यानी कि ये ALARM मिल जाता है कि अब इस जगह पे जो है वो आग लग गई है। जी, तो ये था हमारा आज का टॉपिक जिसके अंदर हमने दो एप्लीकेशंस को BIMETALLIC STRIP की काफ़ी डिटेल के अंदर जो है वो डिस्कस किया, और इसी के साथ साथ जो है वो BIMETALLIC STRIP वाला जो पोर्शन था, यानी कि वो जो टॉपिक हमने स्टार्ट किया था वो ख़त्म हो गया। अब अगली वीडियो से एक नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे जो कि एनोमेलस एक्सपेंशन ऑफ वाटर है, और उसी वीडियो के अंदर इसकी इफेक्ट भी जो है वो देखेंगे, यानी कि एक ही वीडियो के अंदर उसको ख़त्म कर देंगे एनोमेलस एक्सपेंशन ऑफ वाटर, और उसके इफेक्ट क्या होते हैं हमारे, अ, इर्द गिर्द या फिर एनवायरनमेंट पे, वो उसी वीडियो के अंदर जो हम लोग देखेंगे। अ, तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।